नमस्कार, जय हिंद। मौसम विज्ञान केंद्र जयपुर से मैं राधेश्याम शर्मा आप सभी का स्वागत करता हूं। आज दिनांक 28 फरवरी है और हम बात करेंगे राजस्थान में आगामी दिनों में आने वाले एक नए सक्रिय पश्चिमी विक्षोभ की। सबसे पहले यदि वर्तमान पोजीशन की बात करें तो आप सैटेलाइट पिक्चर में देख सकते हैं कि फिलहाल जो जो एक पश्चिमी विक्षोभ है वो ईरान और आसपास के क्षेत्रों के ऊपर बना हुआ है। सैटेलाइट पिक्चर में उस एरिया में काफ़ी डेंस क्लाउड जो है वो फिलहाल दिखाई दे रहे हैं। यही सिस्टम जो है वो अगले 48 घंटों के दौरान, चूंकि ये वेस्टर्न डिस्टर्बेंस है और सिस्टम का जो मूवमेंट है वो अगले 48 घंटे में आप देखेंगे कि वेस्ट से ईस्ट डायरेक्शन में आगे बढ़ेगा। यानी आप देखेंगे कि 1 मार्च के आसपास ये जो जयपुर, राजस्थान और आसपास का जो इलाका है, यानी पश्चिमी भारत के जो इलाके हैं, इनमें इस सिस्टम का असर 1 मार्च से ही शुरू होगा। बात करें यदि हम 1 और 2 मार्च को खासकर बारिश के पॉइंट ऑफ व्यू से, तो आप देखेंगे कि खासकर जो 1 मार्च को जो इस सिस्टम का असर है वो पश्चिमी राजस्थान के सरहदी इलाके यानी जैसलमेर, इसके अलावा जोधपुर, फलोदी, इसके साथ ही जो बीकानेर, गंगानगर, हनुमानगढ़ के इलाके हैं, इसमें 1 मार्च को दोपहर से ही इस सिस्टम के असर से मेघगर्जन, कहीं-कहीं आकाशीय बिजली चमकने और बारिश की जो गतिविधियां हैं वो शुरू हो जाएगी। तो यदि हम बात करें पूरे 1 मार्च को पूरे दिन भर की, तो शाम के समय और रात के समय जैसे जैसे ये सिस्टम वेस्ट राजस्थान से एंटर होगा, उसके बाद ये कन्वेक्टिव होता हुआ पूर्वी राजस्थान के कुछ इलाकों में भी सक्रिय होगा। तो ओवरऑल यदि देखें एक, एक मार्च को यदि ट्वेंटी फोर आवर्स के दौरान देखें तो आप देखेंगे कि जो ज़्यादातर इलाके हैं, खासकर जो उदयपुर संभाग, कोटा संभाग, इसके अलावा अजमेर, जयपुर, भरतपुर और जो नॉर्थ वेस्ट राजस्थान का इलाका है, इसके अलावा जो जोधपुर संभाग के इलाके हैं, तो ज़्यादातर इलाकों में इस सिस्टम का असर 1 मार्च को रात्रि के समय देखने को मिलेगा। इस दौरान कहीं-कहीं मेघगर्जन, तेज हवाएं और बारिश की गतिविधियां होगी। बारिश की यदि बात करें तो जो, जो ये जो पूर्वी राजस्थान के कुछ इलाके हैं और वहीं पश्चिमी राजस्थान के भी कुछ इलाके हैं, यहाँ पे कई इलाकों में हल्की बारिश होगी, हालांकि कहीं-कहीं मध्यम दर्जे की बारिश भी मेघगर्जन के साथ होने की संभावना है। अब बात करें 2 मार्च को, तो इस सिस्टम का असर जो है वो चूंकि वेस्टर्न डिस्टर्बेंस है, ये कंटिन्यूअसली नॉर्थ ईस्ट डायरेक्शन में आगे बढ़ेगा, तो इसका असर जो 2 मार्च को है वो खासकर बारिश के रूप में तो कम होगा, लेकिन जो, जो उत्तरी और जो पूर्वी भाग है, नॉर्थ ईस्ट राजस्थान है, वहीं जयपुर संभाग है, वहीं उत्तर पश्चिमी राजस्थान के जो इलाके हैं गंगानगर, हनुमानगढ़ में, तो इसका असर 2 मार्च को भी इन इलाकों में बना रहेगा। हालांकि बारिश का जो अमाउंट है आप देख सकते हैं कि काफ़ी कम रहेगा और थंडर एक्टिविटी में कुछ कमी आएगी।
अब यदि बात करें तीन मार्च को तो इसका असर राजस्थान से धीरे धीरे समाप्त होगा। जिलावार यदि चेतावनी की बात करें तो आप देखेंगे कि एक मार्च को देखिए जो जो सरहद के इलाके हैं, खासकर पश्चिमी राजस्थान के इलाके, जैसलमेर, बीकानेर, इसके अलावा गंगानगर, हनुमानगढ़, चूरू और झुंझुनू, इन इलाकों में एक मार्च को एडवर्स weather यानी जो थंडरस्टॉर्म गतिविधियां हैं वो तीव्र हो सकती है। इस दौरान कहीं कहीं आंधी भी हो सकती है चालीस पचास किलोमीटर प्रति घंटा तक की, और कहीं कहीं ओलावृष्टि भी होने की संभावना है। शेष जो येलो कलर में दिखाए गए हैं, खासकर यदि बात करें जोधपुर संभाग की, इसके अलावा शेखावाटी, जयपुर, भरतपुर और कोटा संभाग में, तो इनमें भी एक मार्च को रात्रि के समय थंडरस्टॉर्म एक्टिविटी होने के चांसेज हैं। दो तारीख को देखेंगे तो साउथ वेस्ट राजस्थान के जो इलाके हैं, खासकर जोधपुर संभाग के, तो यहाँ से इस सिस्टम का असर समाप्त होगा। केवल जो उत्तर पूर्वी राजस्थान यानी जो शेखावाटी भाग, इसके अलावा जयपुर और भरतपुर संभाग के इलाकों में इस सिस्टम का असर दो मार्च को खासकर ज़्यादा रहने की संभावना है और तीन मार्च से इस सिस्टम का असर समाप्त होगा। तो आगामी इस मौसम के मद्देनज़र मौसम केंद्र जयपुर के द्वारा किसान भाइयों के लिए खासकर कृषि मौसम सलाह जारी की गई है। चूँकि कई स्थानों में रबी की फसलों का हार्वेस्टिंग का टाइम शुरू हो चुका है, तो खासकर ऐसे समय में जब आंधी या तेज हवाएं या बारिश या कहीं-कहीं ओलावृष्टि की यदि गतिविधियां हो तो खासकर किसान भाई विशेष रूप से ध्यान रखें। जो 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 फसलें पककर और कटाई करके तैयार पड़ी है या खुले खेत में रखी है, उनको तेज हवाओं से नुकसान होने से बचाने के लिए यथा समय यथा समय सुरक्षित स्थान पर भंडारण करें। इसके अलावा कृषि अनाज मंडियों में भी यदि खुले आसमान में जिनसें या अनाज रखा है तो उसको भी भीगने से बचाने के लिए कृपया करके उन्हें सुरक्षित स्थान पर भंडारण करें। इसके अलावा मेघ गर्जन, लाइटनिंग या आकाशीय बिजली चमकने की परिस्थिति होती है तो किसान भाई खास करके ऐसे स्थानों से बचें जो ऊंचाई वाले हों, मेटालिक हो या इसके अलावा कुछ पेड़ हो जो ऊंचाई उनकी ज़्यादा हो, तो ऐसी जगह पे बिल्कुल भी मेघ गर्जन के समय शरण ना लें। अधिक जानकारी के लिए कृपया मौसम विज्ञान केंद्र से जुड़े रहें। धन्यवाद। Thank you.